आप सबको gopal raju का नमन। देखिए, एक बहुत सामान्य सा प्रश्न आता है, पितृ पक्ष में जिनके माता-पिता जीवित हैं, क्या उन बच्चों को पूजा पाठ, अर्पण तर्पण, पिंडदान करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? अब शास्त्रों में इसका क्या विवरण मिलता है? और ये बहुत सामान्य सा प्रश्न है कि देखिए, पितरजन तो जो बच्चा है जिसके माता-पिता हैं, पितरजन तो वो हैं जो कुल गोत्र के पितर हैं आपके। तो अपने कुल गोत्र के पितरों के लिए क्या संतान का कोई ऐसा कोई विधान नहीं है? क्या संतान के लिए क्या नियम नहीं है कि अपने पितरों के लिए कुछ करे? मगर ये दो विरोधाभास है इसमें। इसमें ये भी विवरण मिलता है कि न करना चाहिए, और बहुत सारी ऐसी भी मिलती हैं कि जिनके माता-पिता जीवित हैं उनको भी पिंडदान, तर्पण, अर्पण करना चाहिए। देखिए, Uttam Narayan Pandey ji बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस दे रहे हैं, और जो लोग इसकी डिटेल्स में जाना चाहते हैं, एक पूरी प्लेलिस्ट बना दी है शॉर्ट्स की, इसका आपको लिंक भी मिल जाएगा। आप जाइए, छोटे-छोटे एक मिनट से कम में आपको श्राद्ध को, पितृपक्ष को लेके बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, और वो डाउट्स जो मैं समझता हूँ कि हर एक के मन में आते हैं मगर पता नहीं चलते और ना ही कहीं इस तरीके से इस प्रकार से शॉर्ट्स में मिलते हैं। सुनिए, देखिए Uttam Narayan Pandey ji इस बार क्या बता रहे हैं पितरों के लिए श्राद्ध पक्ष में क्या करें, कैसे करें, बच्चे वो जिनके माता-पिता जीवित हैं। और एक रिक्वेस्ट लास्ट में करता हूँ, लाइक, सब्सक्राइब, फॉरवर्ड, एक नोटिफिकेशन बेल में क्लिक करके ऑल का बटन भी प्लीज़ दबा दिया करें। Gopal Raju Motivational Videos के माध्यम से मल्टीपल सब्जेक्ट्स आपको मिलते चले जाएंगे। पीछे जो वीडियो चलते हैं इसके बारे में लोग प्रश्न करते हैं। देखिए, Uttam Narayan Pandey ji face scam नहीं करते, इसलिए वीडियो चलाते हैं ताकि कहीं नीरसता नहीं आए। और इसकी डिटेल्स में जाना है तो ये वीडियो मेरे अपने ही शूट करे होते हैं। अगर आपको डिटेल्स में जाना है तो आप Gopal Raju Motivational Videos के लिंक में क्लिक करके ये वीडियोस के डिटेल्स भी देख सकते हैं। सुनिए, देखिए, आपका समय ना वेस्ट हो, क्या बता रहे हैं Uttam Narayan Pandey ji. एक बहुत ही अच्छा वीडियो, सबके लिए एक आवश्यक वीडियो।
श्री सीताराम, एक जिज्ञासा की गई है कि मेरे माता-पिता जीवित हैं और वो पूजा पाठ नहीं मानते, पितृपक्ष श्राद्ध आदि नहीं मानते, पिंडदान आदि तर्पण आदि नहीं करते, तो ऐसी स्थिति में क्या मैं कर सकता हूँ? देखिए, सपितृक व्यक्ति को पिंडदान तर्पण आदि करने का तो अधिकार नहीं है, लेकिन अगर आपके माता-पिता नहीं मानते तो उनको जबरन मनवाने की भी आवश्यकता नहीं है। आप पितृपक्ष में या वैसे भी पीपल के वृक्ष पे नित्य जल अर्पित करें, उतने से आपके पितृगण तृप्त हो जाते हैं। और उनसे प्रार्थना करें कि आपके वंश के जो मेरे माता-पिता हैं ये वैदिक विधानों पर, कर्मकांड पर श्रद्धा नहीं रखते, इसलिए मैं अपने भाव से ये जल वासुदेव पर अर्पण कर रहा हूँ, इसी जल से आप तृप्त हों, आशीर्वाद दें। ऐसी भी अगर आप प्रार्थना कर लेते हैं तो आपके कुल गोत्र के जो पितृ हैं, अतृप्त हैं, उनको तृप्ति होती है। क्यों? क्योंकि देखिए, श्राद्ध का जो मूल है वही श्रद्धा है। तो अगर आपकी श्रद्धा है तो आपकी उस श्रद्धा के प्रभाव से आपके कुल गोत्र के जो पितृ हैं वो तृप्त हो जाते हैं। तो मूल बात बस इतनी सी है कि आपकी श्रद्धा है और आप सपितृक भी हैं, तो आप इस प्रक्रिया से अपने पितरों को तृप्त कर सकते हैं, प्रसन्न कर सकते हैं। या अगर पाठों की बात करें तो विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कर सकते हैं, गीता के सातवें अध्याय का पाठ कर सकते हैं, या भगवान के किसी भी नाम का जप उनकी सद्गति के लिए, उनकी तृप्ति के लिए संकल्प लेकर के कर सकते हैं और बाद में उसका पुण्यदान उनको कर सकते हैं। श्रीमद् भागवत का पारायण कर सकते हैं, क्योंकि वो तो आधार ही है सद्गति के लिए। धन्या भागवती वार्ता प्रेत पीड़ा विनाशिनी का तो कॉन्सेप्ट ही है। तो ऐसी स्थिति में ऐसे बहुत सारे प्रक्रम हैं जो आप सपितृक होते हुए भी अपने पूर्वजों के लिए कर सकते हैं और उससे अपना भी लाभ ले सकते हैं, अपने घर परिवार को भी लाभ दिला सकते हैं। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभकारी सिद्ध होगा और उन लोगों के लिए जो प्रतिदिन बहुत सारी संख्या में मुझसे या मेरे आदरणीय गुरुवत आदरणीय श्री गोपाल जी से ये प्रश्न पूछते हैं कि मेरे माता-पिता जीवित हैं लेकिन विदेश में हैं या किसी भी कारण से पूजा पाठ नहीं करते, तर्पण श्राद्ध नहीं करते, गया नहीं जाते, तो क्या मैं करूं? उसके लिए ये सबसे महत्वपूर्ण उत्तर है। सीताराम।